नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। जन सुराज बिहार में जन सुराज लाने के लिए सभी वर्गों को अपने साथ जोड़ रही है। prashant kishor लगातार बिहार की गलियों और सड़कों का खाक छान रहे हैं और अपने इस मुहिम में अल्पसंख्यक समुदाय को साथ लाने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं। इसी कड़ी में उनके साथ जुड़े हैं डॉक्टर मुनाजिर हसन। हम आपको बता दें कि डॉक्टर मुनाजिर हसन वरिष्ठ नेता हैं और rjd समेत कई पार्टियों में रहे हैं, मंत्री रहे हैं, विधायक रहे हैं। तो चलिए बात करते हैं डॉक्टर मोनाजिर हसन साहब से। सर, ये बताएं कि जिस तरह से आप लोग अल्पसंख्यक समुदाय को, मुसलमानों को जन सुराज के साथ जोड़ने की मुहिम में जुटे हुए हैं, लेकिन कहा जाता है कि बिहार में जो है एम बाई फैक्टर चलता है और कोई फैक्टर नहीं चलता।
बिहार में एम वाई फैक्टर सिर्फ नाम के लिए है। मुसलमानों का तेल जलता है और करासन तेल मुसलमानों का, रोशनी होती है कहीं और।
हम्म
ये कहना है हमारे जन स्वराज के जो सर्वमान्य नेता हैं prashant kishor जी, उनका कहना। और ये एम को तलाश थी किसी लीडर की, बहुत दिनों से तलाश थी।
हम्म
अब prashant kishor के रूप में उनको एक लीडर दिखाई दे रहा है।
हम्म
वो बराबरी की बात करते हैं, वो सत्ता में हिस्सेदारी की बात करते हैं, वो कहते हैं कि जिसकी जितनी आबादी उसको उतना हम टिकट देंगे। आज जेडी में दो टिकट, तीन टिकट, चार टिकट दे करके लोगों को बहला फुसला दिया जाता है। मंत्रालय दिया जाता है तो एजुकेशन मंत्रालय नहीं, पीडब्ल्यूडी नहीं, आरडब्ल्यूडी नहीं, सिंचाई नहीं, मिलता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। फाइनेंस देते हैं तो सेल टैक्स निकाल लेते हैं उसमें। इसलिए राजद से लोग बहुत क्षुब्ध थे और prashant kishor जी के रूप में उनको एक रोशनी की किरण दिखाई दे रही है और इसलिए लोग prashant kishor जी के साथ लगातार जुटते चले आ रहे हैं। और इलेक्शन आते आते और जन स्वराज का पार्टी गठन होते होते ये एक क्रांति का रूप लेगा, ऐसा हमारा विश्वास है।
आपका विश्वास है, लेकिन prashant kishor जी के बारे में यहाँ राजनीतिक जो लोग हैं वो कहते हैं कि उनकी पार्टी अगर बनती है और ऐसे भी prashant kishor जी है जो बीजेपी के आदमी हैं।
बीजेपी के आदमी नहीं हैं, उनकी लड़ाई असल में बीजेपी एनडीए से ही होने वाली है।
हम्म, हम्म।
एनडीए से ही उनकी लड़ाई, मुसलमानों के भरोसे कोई हुकूमत नहीं बना सकता है, मुसलमान जोड़न का काम ही कर सकता है।
जी जी।
prashant kishor जी के रूप में एनडीए के विशुद्ध लोग, जो कागजी लोग, जिनको इन लोगों ने तख्त पर बैठा रखा है, कागजी लोग हैं वो, मजबूत लोगों को किनारा कर दिया गया है और वो मजबूत लोग prashant kishor जी के साथ जुट रहे हैं, भारी तादाद में जुट रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
और यही वजह है कि 2025 में prashant kishor जी की सरकार अकेले अपने बलबूते पर बनेगी।
आ, आ, आप कह रहे हैं कि rjd जो है ठगने का काम करती है मुसलमानों को, लेकिन rjd के जो नेता हैं tejashwi yadav और जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं lalu prasad yadav, उनको तो बहुत ये कौम पसंद करती है और लोग उनको अपना रहनुमा मानते हैं।
उनके पास कोई विकल्प नहीं था।
हम्म,
लालू प्रसाद जी ने अच्छा चलाया, लेकिन ये तेजस्वी युग है।
हम्म,
तेजस्वी के ज़माने में लालू जी वाली बात नहीं है। लालू जी अब मुखौटा हैं।
हम्म,
हम लालू जी को एक अच्छा नेता और अकलियतों का हिमायती मानते हैं, लेकिन लालू जी का अब चलता उलता नहीं। अब तेजस्वी की ए टू जेड की बात करते हैं, आप बोल रहे हैं एम वाई, वो ए टू जेड की बात करते हैं। वोट लेंगे माई समीकरण एम का, अब बात करेंगे ए टू जेड समीकरण का, यह चलने वाला नहीं।
हम्म। लेकिन आ, prashant kishor भी तो यही बात कर रहे हैं।
prashant kishor जी तो किसी की बात नहीं कर रहे हैं।
हम्म,
prashant kishor जी बोल रहे हैं कि अब तक के ये लोग बेटे के नाम पर वोट मांगते रहे, लालू जी को अपने दामाद के लिए वोट मांगता है, हम आपके बेटे के लिए वोट मांग रहे हैं। आप अपने बच्चों के लिए, अपने बच्चों के भविष्य के लिए वोट देने का काम कीजिए और एक नया बिहार बनाइए।
हम्म,
बिहार जहाँ पर आ, लोग तरस रहे हैं दस हज़ार की नौकरी के लिए चंडीगढ़, पंजाब, हरियाणा जा रहे हैं, वो नौकरी उसको बीस से पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार की नौकरी हम यहाँ देने का काम करें।
अभी मेरी कुछ बात हो रही थी यहाँ पत्रकारों से, तो वो कह रहे थे कि prashant kishor जी जो है बिहार की जो निरक्षर जनता है उनके मुंह में जो है लॉलीपॉप डाल रहा है, लेमन जूस डाल रहे हैं।
लेमन चूसने डाल रहे हैं, उनको जगाने का काम कर रहे हैं।
हम्म,
prashant kishor जी को मुख्यमंत्री बनना नहीं है, prashant kishor जी को पार्टी का अध्यक्ष भी बनना नहीं है।
हम्म।
वो बिहार के अंदर एक बदलाव चाहते हैं। बिहार के मिट्टी में वो जन्मे हैं तो बिहार का कर्ज उतारना चाहते हैं।
drmonazirhassan को rjd से क्या तकलीफ है, tejashwi yadav से क्या तकलीफ है?
हमको कोई तकलीफ नहीं है, हमको rjd से, तेजस्वी जी से कोई तकलीफ नहीं है।
हम्म, हम्म,
हम कहते हैं कि बराबर का आप चौदह परसेंट हो, हम उन्नीस परसेंट हैं, बराबर की हिस्सेदारी भी तो दो।
हम्म,
लेकिन हिस्सेदारी की बात करना तो महापाप है।
हम्म,
अगर हिस्सेदारी की बात करेंगे तो आपको बाहर का रास्ता दिखा दिया जाएगा।
हम्म, आपने मांग की थी।
हम क्या सारे लोग मांग कर रहे हैं?
हम्म,
हम तो, हमको तो rjd को अलविदा किए हुए बीस साल हो गया, तो हम क्या दूसरे लोग मांग कर रहे हैं?
जी जी।
rjd हो, तेजस्वी हो, ये लोग ने
तो prashant kishor जी ने जो है मोदी जी के लिए काम किया था। मोदी जी को उन्होंने ही मुख्यमंत्री के बाद जो प्रधानमंत्री बने वो, तो उन्होंने उनके लिए काम किया था, भले ही पैसे लेके काम किया हो, लेकिन काम किया था उन्होंने। और बहुत सारे वादे किए थे, लेकिन वो वादे भी सब निरर्थक रहे। मोदी जी ने एक भी वादे पूरे नहीं किए, बाद में कह दिया कि ये तो जुमला था।
देखिए देखिए prashant kishor जी उस वक्त एक व्यवसायिक के रूप में, एक रणनीतिकार की हैसियत से उनकी सेवा नरेंद्र मोदी जी ने ली थी और नरेंद्र मोदी जी को बनाने में उनका बहुत बड़ा हाथ भी रहा।
हम्म, हम्म,
कंधा लगाने में दो हज़ार चौदह में उनका बहुत बड़ा रोल, बड़ी बड़ी भूमिका रही, लेकिन उसका कफारा भी अदा किया उन्होंने।
हम्म, हम्म,
ममता बनर्जी की सरकार बनाकर, nitish kumar की सरकार बनाकर, आ, सात सात आठ आठ स्टेट में सेकुलर हुकूमतों को बनाने का काम भी उन्होंने किया।
जी जी।
और बीजेपी को बनाने का जो काम किया था उसका कफारा अदा कर दिया उन्होंने।
सर ये बताएं कि अभी जो केंद्र सरकार है उसने waqf board को लेकर नया कानून लाया, पार्लियामेंट में पेश करने की कोशिश की बिल, काफ़ी हंगामा हुआ। waqf board को लेकर के आप लोगों का रुख क्या है?
हमारा रुख साफ है, कोई भी कानून बने तो वो जनता के हित के लिए बनती है, जनता को चिढ़ाने के लिए नहीं बनती है।
हम्म,
waqf board का बिल लोगों को पेन दे रहा है, पेन देने के लिए कानून नहीं बनता है।
हम्म।
हम पूछते हैं, क्या धार्मिक न्यास बोर्ड में हिंदुओं को रखा जाता, मुसलमानों को रखा जाता है? जब मुसलमानों को वहाँ नहीं रखा जाता है तो यहाँ हिंदुओं को रखने का सवाल कहाँ से पैदा होता है? इसलिए ये दर्द देने के लिए है, और दर्द देना किसी भी समुदाय को, किसी भी समाज को ये अच्छी बात नहीं है।
ये आपको लगता है कि जो बीजेपी है, pmmodi हैं, वो मुस्लिम विरोधी हैं?
अब हम इस पर कोई टीका टिप्पणी नहीं करना चाहते हैं कि वो मुस्लिम विरोधी हैं, लेकिन ये कानून जो है, इस कानून की समीक्षा होनी चाहिए।
नहीं, जेपीसी तो की भेजा जी।
जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी का रिपोर्ट आने दीजिए, और हम समझते हैं जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी उचित रिपोर्ट देने का काम करेगा।
हम्म, आप लोग यहाँ हंग असेंबली होगा तो आप लोग किसको मदद करेंगे, बीजेपी को कि rjd को या जेडीयू को?
हंग होने का सवाल नहीं है।
हम्म,
उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा, अगर 130 सीट भी अगर हमको मिलता है तो हम उसको अपनी हार मानेंगे। हमको 200 से ज़्यादा सीट मिलने जा रहा है, इसलिए हंग असेंबली का सवाल मत कीजिए।
हम्म। आ, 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 आप मुसलमानों के कद्दावर नेता हैं, आप किस तरह अपने जो कौम के लोग हैं उनको कन्विंस कर रहे हैं कि jan suraj के साथ जुड़ें?
हंग असेंबली नहीं हो, हमको कन्विंस करने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
वो लोग खुद समझ रहे हैं और खुद jan suraj से जुट रहे हैं। उनके पास कोई विकल्प नहीं था, उनको अब विकल्प मिल गया है, उनको एक सब्स्टिट्यूट मिल गया है, इसलिए खुद लोग आ रहे हैं jan suraj के तरफ।
जी जी जी, हमसे बात करने के लिए बहुत शुक्रिया सर।
चलिए, धन्यवाद।
तो ये थे Doctor Monazir Hasan, हम आपको बता दें कि डॉक्टर मुनाजिर हसन वरिष्ठ नेता हैं और rjd में भी काफ़ी वक्त तक रहे, मंत्री रहे हैं, विधायक रहे हैं और इन्होंने जैसा कि दावा किया कि 2025 में jan suraj पूर्ण बहुमत के साथ आएगी और इसमें मुस्लिम समुदाय के लोग जो हैं वो अहम योगदान देंगे। Yogesh Chakraborty, Rad News, Patna.